लो फेंट्स वेलकम बैक टू माई चेनल फेंट्स अगर आप अपने सफेद बालों को हमेशा के लिए अलवीदा कहना चाहते हैं तो सर्तों की तेल में कुछ ऐसी चीज को अड़ करके अपने बालों में लगा कर देखिए और यकीन मानिए इसके यूज से आपके एकी बार मे सफेद बालों को हमेशा के लिए कायब हो जाएंगे और वो कभी लोट कर भी वापिस नहीं आपाएंगे तो गाइस अगर आप पर्मानेंटली सल्यूशन चाहते हैं अपने सफेद बालों को हमेशा के लिए अटाने के लिए और अपने बालों की हेर ग्रोथ के लिए तो इ सब्सक्राइब कर लिए और बाजू के बैल आइकन को भी ओन कर लिए ताकि आपको मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन इसी तरह से मिलते रहे सबसे पहले फिरिंट सर्सों के तेल में आपको आवला पाउडर एड करना होगा आधा चम्मज आवला पाउडर हमारे बालो की जड़ों में लगता है ये खटा परधारत होता है जिससे हमारे बालो का जड़ना तूटना हमेशा के लिए बंद हो जाता है इसके बाद आपको इसमें एड करना होगा चाय पत्ती का पाउडर आपको फ्रेंट्स या तो बिल्कुल बारिक चाय पत्ती खरीदनी है या फिर मिक्सी में डाल कर आप चाय पत्ती पाउडर बना कर तयार कर सकते हैं इसके बाद आपको इसमें एड़ कर देना होगा तीन चम्मच सरसो का तेल इस तरह से आप इसी सरसो का तेल एड़ कर दीजिए और इसके अलावा इसमें आपको कुछ भी और एड़ नहीं करना है बस सरसो के तेल में आपको इन दो चीज़ों को ही एड़ करना है और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेना है इसके बाद आपको इसे 5 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना होगा ताकि चाय पत्ती और आवला पाउडर अपना अच्छे से फायदा आपके बालों में दे सके इसके बाद आप इसे अपने बालों की जड़ों में लगाए और मसास कीज़े लगब 5-7 मिनट की और इसे आप अपने बालों में 10-15 मिनट तक लगा कर चोड़ दीजेगा और उसके बाद आप अपने बालों को शैंपू कर लिजे उसके बाद देखिएगा कि आपके जो पोचर मिलेगा उन्हें भी मजबूती मिलेगी जिससे आपके बालों का जायना भी बंद हो जाएगा और 37 सफेद बालों से भी आपको हमेसा के लिए चुटकारा मिल जाएगा तो गाइस यह था आज का मेरा वीडियो आज के वीडियो में इतना ही वीडियो अच्छा लगे त कमेट्स के जरिये मुझे जरूर बताईएगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई दोस्तों